Hello everyone, this side Vastu consultant Seema Bhatia और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है relationship. आप अपनी relationship को और ज़्यादा कैसे मजबूत कर सकते हैं, कैसे स्ट्रेंथन कर सकते हैं और कैसे अपने relationship को रेजुनेट कर सकते हैं। आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों के ज़्यादातर जो कॉल्स हमारे पास आते हैं जिन्हें relationship इश्यूज़ हैं, उनका कहना है कि मैम आपकी वीडियोस को देखने के बाद हमने साउथ वेस्ट के एरिया से सारे ग्रीन प्लांटर्स को रिमूव कर दिया है और किसी भी तरीके से अगर वहाँ पे रेड कलर प्रेजेंट था उसे भी रिमूव कर दिया है, लेकिन we are still facing some issues regarding relationship. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे क्या केवल साउथ वेस्ट को बैलेंस करना सफिशिएंट है या कुछ और भी जोन्स हैं जो हमारे relationship के लिए कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल हैं। देखिए, जब हम ओवरवेट होते हैं, हमारा वेट ज़्यादा होता है, या इन कंट्रास्ट अगर हम कहें जब हम अंडरवेट होते हैं हमारा वेट कम होता है, दोनों ही सिचुएशन में आप हेल्दी नहीं कहलाते हैं। लेकिन सिर्फ आपके वेट का बैलेंस होना ही आपके हेल्दी होने की गारंटी नहीं है। एक हेल्दी लाइफस्टाइल होनी चाहिए, आपकी बॉडी ओवरऑल बैलेंस्ड होनी चाहिए। अगर आपके वेट कंट्रोल में है लेकिन आपको कुछ ब्रेथिंग इश्यूज़ हैं या कॉन्स्टिपेशन इश्यूज़ हैं या समटाइम्स डाइजेशन इश्यूज़ हैं, तब भी आप हेल्दी नहीं कहलाते हैं और इस तरह से किसी न किसी परेशानियों की वजह से आपको हेल्थ इश्यूज़ बने रहते हैं। Same with your residence, same with your commercial properties. अगर वहाँ एक जोन बैलेंस है, it doesn't mean that कि आपके जो दूसरे जोन्स हैं उनकी वजह से आपको प्रॉब्लम नहीं आ सकती है। इसी तरीके से केवल साउथ वेस्ट का बैलेंस होना, definitely south west is a major role playing zone in your relationship, but it doesn't mean that कि कुछ और जोन्स का बैलेंस होना ज़रूरी नहीं है। आज की इस वीडियो में हम उन्हीं जोन्स के बारे में बात करेंगे जो आपकी relationship को अच्छा बनाने में मददगार हो सकती हैं। आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप नई वीडियो को जल्द से जल्द देख पाएँ। और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए ताकि और लोग भी इन वीडियोस से बेनिफिट ले पाएँ।
अब हम बात कर रहे थे साउथ वेस्ट जोन की। अगर आपका साउथ वेस्ट जोन एक्सटेंडेड है या वहाँ पे कट है, टॉयलेट है, वॉशिंग मशीन है, तो डेफिनेटली आपकी relationship को हैम्पर करता ही करता है। इसके बाद हम बात करते हैं नॉर्थ ऑफ नॉर्थ वेस्ट का जोन। ये जोन मोस्टली जो न्यूली वेडेड कपल हैं या जो वुड बी कपल्स हैं उनके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यूँ तो हर जोन का अपना सिग्निफिकेंट रोल है, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं relationship की, तो आज हम उन्हीं जोन्स के बारे में बात करेंगे जो आपकी relationship को हैम्पर कर सकते हैं, एज वेल एज अगर वो बैलेंस्ड हैं, हेल्दी हैं, तो आपकी relationship को स्ट्रेंथन करने का काम करते हैं। नॉर्थ ऑफ नॉर्थ वेस्ट का एरिया सेक्स एंड अट्रैक्शन का जोन है, इसलिए अगर यहाँ किसी भी प्रकार से इम्बैलेंस होता है, रेड कलर टॉयलेट आ जाता है यहाँ पर, तो आपकी relationship अच्छी नहीं रहती है। उसमें से जो अट्रैक्शन की फीलिंग है वो मिस हो जाती है और किसी भी relationship में अट्रैक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसलिए नॉर्थ ऑफ नॉर्थ वेस्ट के जोन को भी बैलेंस रखिए। किसी तरह के कस्ट या कट या एक्सटेंशंस को आप बैलेंस कीजिए। बैलेंसिंग के लिए हमेशा ही वास्तु में बार चार्ट की हेल्प ली जाती है। बार चार्ट के माध्यम से देखा जाता है कि आपके जोन्स को बैलेंस करने के लिए क्या रेमेडी आपको सजेस्ट करनी चाहिए। इसी के साथ नेक्स्ट जोन है नॉर्थ ईस्ट का जोन। नॉर्थ ईस्ट का जोन माइंड एंड क्लैरिटी का जोन है। मोस्टली देखते हैं relationship का ख़राब होने का बहुत बड़ा रीज़न है अग्रेसिव बिहेवियर। आपके माइंड में अग्रेशन लाने का काम इम्बैलेंस्ड नॉर्थ ईस्ट करता है। ऑन द अदर हैंड अगर नॉर्थ ईस्ट का जोन बैलेंस है तो ये आपको लाइफ में आगे बढ़ाने का काम करता है, आपको एक अच्छा माइंडसेट देता है, आपको एक फ्यूचर विज़न देता है। लेकिन अगर नॉर्थ ईस्ट के एरिया में किसी प्रकार से गैस बर्नर आ जाता है, शार्प टूल्स अगर यहाँ रखे हुए हैं, वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। As well as red colour अगर यहाँ पर है तो डेफिनेटली relationship में एंगर इश्यूज़ की वजह से प्रॉब्लम आती है। Next most important zone is east of north east. इसका एट्रीब्यूट आप सभी जानते ही होंगे, फन एंड रिक्रिएशन। किसी भी relationship में अगर एक फन है, एक bonding है, तो वो relationship लॉन्ग लास्टिंग बन जाता है। इसलिए इस जोन को बैलेंस कीजिए।
साथ ही साथ आप साउथ वेस्ट में, नॉर्थ ऑफ नॉर्थ वेस्ट में और ईस्ट ऑफ नॉर्थ ईस्ट के अंदर अपनी कपल फ़ोटोज़ या फैमिली फ़ोटो रख सकते हैं। यहाँ हम बात सिर्फ कपल्स की नहीं कर रहे हैं, आ, ये आपका relationship आपके ब्रदर्स, सिस्टर्स, सिबलिंग्स के साथ, आपके पेरेंट्स के साथ, आपके क्लाइंट्स के साथ, आपके पार्टनर्स के साथ, किसी भी तरह की relationship के लिए ये जोन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। एक तरह से इनकी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है relationship को स्ट्रेंथन करने में। अब हम बात करेंगे कौन से ऐसे नेगेटिव जोन्स हैं जहाँ पर अगर आपकी फ़ोटोग्राफ्स हैं, आपकी वेडिंग एल्बम्स हैं या कुछ आपके वेडिंग आइटम्स यहाँ रखे हुए हैं। अगर आप लोग भी अपनी लाइफ में इस तरह की प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं तो आप अपनी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के लिए layered vastu से कंसल्टेंसी ले सकते हैं, जिसके लिए हमें आपके घर का नक्शा, लेआउट जो कि आर्किटेक्चरल लेआउट हो, रफ लेआउट ना हो, ड्राफ्टमैन के द्वारा बनाया गया लेआउट हो, साथ ही साथ आपकी बर्थ डिटेल्स जब ये हमारे पास आती हैं, हम आपकी प्रॉब्लम या कंसर्न को ध्यान में रखते हुए आपको बहुत ही इजी रेमेडी सजेस्ट करते हैं। हमारी कोशिश होती है किसी भी प्रकार का डिमोलिशन आपको सजेस्ट ना किया जाए एंड मोस्टली केसेस में हम विदाउट डिमोलिशन बहुत अच्छे रिजल्ट लेते हैं। साथ ही साथ अगर आप अपनी कोई प्रॉपर्टी सेल करना चाह रहे हैं और वो सेल नहीं हो रही है, या आप चाहते हैं कि उसके लिए आपको कुछ अच्छी क्लाइंटेज मिले, अच्छे पैसों में वो अच्छी प्राइस मनी आपको मिले, इसके लिए भी आप layered vastu से कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि समटाइम्स लैंड का सेल ना होना भी बहुत बड़ा वास्तु दोष होता है, जिसकी वजह से आपकी लैंड या तो सेल ही नहीं हो पाती है या उसके जेन्युइन प्राइस आपको नहीं मिलते हैं। तो definitely you can contact us. अब हम बात कर रहे हैं उन जोन्स के बारे में जहां किसी भी तरीके से आपकी फ़ोटोग्राफ्स, आपकी वेडिंग एल्बम्स या आपके कुछ वेडिंग आर्टिकल्स नहीं होने चाहिए। ये जोन्स हैं जिन्हें हम नेगेटिव जोन्स भी कहते हैं। इवन दो ये नेगेटिव जोन्स नहीं है, इनका अपना एक अलग एट्रीब्यूट है, लेकिन अगर आपके यहाँ इस तरह के आर्टिकल्स आ जाते हैं तो बिल्कुल ये आपको प्रॉब्लम देते ही देते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे साउथ ऑफ साउथ वेस्ट की, जो कि डिस्पोजेबल का जोन है। इसलिए डिस्पोजल जोन के अंदर जो आप कुछ भी अपने अगर वेडिंग फोटोग्राफ है, आपकी वेडिंग एल्बम्स है, आपके कुछ जैसे सिंबल्स लाइक मंगलसूत्र है, चूड़ा है, अगर वो यहाँ रखा है तो इस जोन अपनी ये जोन अपनी एक्टिविटी के अकॉर्डिंग उसको डिस्पोज ऑफ करने का काम करता है, जो एक बहुत बड़ा रीज़न बन जाता है। मोस्टली केसेस में divorce होने का बहुत बड़ा reason south of south west में रखे हुए ये एलिमेंट्स हैं, इसलिए आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि इस जोन में इस तरह की चीज़ें ना रखी हों। साथ ही साथ वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट के जोन में कपल बेडरूम बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। हालांकि किसी का भी बेडरूम यहाँ नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर आप relationship प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, आप डिप्रेशन की फीलिंग फेस कर रहे हैं, तो आपको ध्यान देना होगा कि कहीं वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट में कुछ इस तरह के आर्टिकल्स तो नहीं रखे हुए जिसकी वजह से आपका relationship ख़राब हो रहा है। And the last but not the least zone is east of south east, जो कि चर्निंग का जोन है। इस जोन में भी कपल्स को अपने बेडरूम को अवॉइड करना है किसी भी प्रकार से। यहाँ फैमिली फोटोग्राफ्स, कपल फोटोग्राफ्स या बिलोंगिंगनेस यहाँ नहीं रखनी है। इन सब जोन्स को डिस्कस करने के बाद अब एक अल्टीमेट जोन है जो हमारे आज के करंट सिनेरियो के हिसाब से बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल लोग बहुत शॉर्ट टेम्पर्ड हैं। आज वो ना एक दूसरे की बात सुनना पसंद करते हैं, ना किसी फील, ना किसी और की फीलिंग्स की रिस्पेक्ट करते हैं। कई बार हम देखते हैं बिना बात के ही या यूँ कहें छोटी-छोटी बातों पे ही दो भाई अलग हो जाते हैं या कपल सेपरेट हो जाते हैं। इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट का जोन। वैसे तो ये जोन एजुकेशन एंड सेविंग्स का है, तो मोस्टली हम इसे एजुकेशन से ही रिलेटेड मानते हैं, लेकिन इसका जो दूसरा एट्रीब्यूट है वो है सेविंग्स। सेविंग्स किसी भी प्रकार की सेविंग्स, आपके रिश्तों की सेविंग्स, आपके पैसों की savings west of south west से गवर्न होती हैं। अगर आप अपनी लाइफ में या relationship में देखते हैं कि रिश्ते ऐसे ही छूट जाते हैं बिना किसी रीज़न, बड़े रीज़न के, छोटी-छोटी बातों पे आपके रिश्ते ख़राब हो जाते हैं, यानी कि आप अपने रिश्तों की सेविंग्स नहीं कर पा रहे हैं। तो आपको ध्यान देने बात है कि वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट का जोन इम्बैलेंस है। आप देखेंगे तो या तो ये जोन एक्सटेंडेड है या यहाँ पे किसी प्रकार का कट है या एंटी एलिमेंट या एंटी कलर यहाँ पर ज़रूर है। इसलिए आपको ध्यान देना है, इस जोन को बैलेंस करना है। एंड आफ्टर बैलेंसिंग आपको यहाँ एक शिव परिवार, शिव परिवार में माँ पार्वती, भगवान शिव, उनके दोनों बेटे लॉर्ड गणेशा और जो उनके दूसरे पुत्र हैं जिनका वाहन मयूर है, उनकी जब पिक्चर आप यहाँ लगाते हैं या उनकी छोटी-छोटी मूर्तियाँ मिलती हैं मेटालिक पीसेस के अंदर, क्योंकि यहाँ मेटालिक कलर आप बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ शिव परिवार को स्थापित करते हैं तो आप देखते हैं आपकी लाइफ में relationship की सेविंग होना स्टार्ट हो गई है। तो इस तरीके से अगर इन जोन्स के ऊपर आप ध्यान देते हैं तो आपकी जो लाइफ में relationship इश्यूज़ हैं वो बहुत अच्छे से आप मैनेज कर सकते हैं।
समझ सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। यूजुअली आप लोगों की क्वेरी आती है कि बैलेंसिंग का क्या मतलब है। बैलेंसिंग का मतलब है जो हमारे घर की या रेजिडेंशियल या कमर्शियल जिस भी तरह की प्रॉपर्टी की अगर हम बात करते हैं तो उसका जो स्पेस है उसको 16 मेजर डायरेक्शंस में डिवाइड किया जाता है। हर दिशा का अपना एक सेगमेंट है, अपना एक हिस्सा है। अगर वो दिशा उस पर्टिकुलर एरिया से ज़्यादा या कम है तो वो इम्बैलेंस्ड है। एज वेल एज अगर यहाँ कोई एंटी कलर, एंटी एक्टिविटी है तो भी ये दिशा इम्बैलेंस हो जाती है। दिशा को बैलेंस करने के लिए बार चार्ट का यूज़ किया जाता है। जैसा मैंने अभी आपको पहले भी बताया है, बार चार्ट जो है वो एक टेक्निकल टर्म है जिसको हम वास्तु कंसल्टेंट आपको रेमेडीज सजेस्ट करने के लिए ज़रूर कंसीडर करते हैं। इसलिए अगर आप इस तरह की प्रॉब्लम्स को लाइफ में फेस कर रहे हैं और चाहते हैं कि इस तरह की प्रॉब्लम्स आगे ना आए तो आप इस वीडियो को बार-बार देखिए, समझिए कि किस जोन से रिलेटेड आपको इश्यूज़ हैं और अगर आपको लगता है कि आपको कंसल्टेंसी रिक्वायर्ड है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you for watching our video. हमारे साथ इसी प्रकार से आगे आने वाली वीडियोस में जुड़े रहिए। आपकी क्वेरीज का हमेशा ही हमें इंतज़ार रहता है और आपकी सजेशंस हमें नए टॉपिक को सजेस्ट करने में हमेशा हेल्प करते हैं।